बिहार में प्राथमिक शिक्षक भर्ती का रिजल्ट कब आएगा, इसके लिए बहुत सारे अभ्यर्थी परेशान हैं। जैसा कि यहाँ पर आज जो हमारे अध्यक्ष महोदय हैं अतुल प्रसाद जी, उनका ट्वीट आया है और आपको पता है आज से आपका रिजल्ट आना स्टार्ट हो गया है। आपको यह भी पता होना चाहिए कि आपका जो रिजल्ट है सबसे पहले पीजीटी का रिजल्ट आएगा, जो कि कक्षा ग्यारह और बारह का रिजल्ट है, फिर कक्षा नौ और दस का रिजल्ट आएगा जिसको हम लोग टीजीटी कहते हैं, और उसके बाद आपका पीआरटी यानी प्राथमिक शिक्षक भर्ती का रिजल्ट आएगा। तो आज पीजीटी में सबसे पहला रिजल्ट हिंदी का आया है और आपको यह भी पता है कि पीजीटी में मोटा मोटा लगभग तीस सब्जेक्ट हैं और टीजीटी में दस सब्जेक्ट हैं, तो कुल मिला के चालीस सब्जेक्ट का धीरे धीरे करके रिजल्ट आएगा। एक ही बार में प्रत्येक सब्जेक्ट का रिजल्ट नहीं आएगा, बारी बारी से सबका रिजल्ट आएगा और ये सारे रिजल्ट आने के बाद फिर आपका पीआरटी यानी प्राथमिक शिक्षक भर्ती का नंबर आएगा। तो पहले अध्यक्ष महोदय ने क्या ट्वीट किया है इसको हम लोग पढ़ लेते हैं। TRE result are being declared in phases starting from today, यानी आज से इनका क्या है जो रिजल्ट है वो आना स्टार्ट हो गया है। और सबसे पहले किसका रिजल्ट आया है, हिंदी का रिजल्ट आया है। हिंदी जो आपका पीजीटी है उसका रिजल्ट आ गया है। आगे बढ़ते हैं। But our website is getting crashed, हमारी जो वेबसाइट है वो क्रैश हो गई, यानी कि पूरी तरीके से बंद हो गई है ड्यू टू हैवी रश, यानी कि बहुत सारे लोग एक साथ जब वेबसाइट पे पहुंच गए तो उनकी वेबसाइट क्या हो गई, क्रैश हो गई। आगे बढ़ते हैं। Since there is no PRT result today, और सबसे ज़्यादा जो अभ्यर्थी हैं वो पीआरटी के लिए ही हैं, तो बहुत सारे अभ्यर्थी पीआरटी का रिजल्ट आया है नहीं आया है यह चेक करने के लिए इनकी वेबसाइट पर गए और वेबसाइट पूरी तरह से हो गई भैया क्रैश। आगे बढ़ते हैं। आगे क्या लिखा है, Such candidate need no visit our website. तो हमारे अध्यक्ष महोदय कह रहे हैं कि इस प्रकार के अभ्यर्थियों को कोई भी आवश्यकता नहीं है वेबसाइट को विजिट करने की। Congratulation to all the successful candidate, यानी कि अभी जो रिजल्ट आया है हिंदी वाला उसमें जितने भी अभ्यर्थी सफल हुए हैं उनको यह शुभकामनाएं दे रहे हैं। तो उनके कहने का मतलब है कि आप पीआरटी का रिजल्ट वेबसाइट पर जाके मत देखिए, अभी पीआरटी का रिजल्ट नहीं आया है। सबसे पहले पीजीटी का आएगा जिसमें तीस सब्जेक्ट हैं, टीजीटी का आएगा जिसमें दस सब्जेक्ट हैं। धीरे धीरे करके ये रिजल्ट दिया जाएगा, एक दो दिन में सारे रिजल्ट आपके डिक्लेयर कर दिए जाएंगे, उसके बाद पीआरटी का रिजल्ट आएगा। लेकिन पीआरटी का रिजल्ट इतनी जल्दी आने की यह संभावना नहीं है। जैसा कि आपको पता है बीस तारीख की जो हमारी डेट है सुप्रीम कोर्ट में बीएड और बीटीसी वाला जो मामला चल रहा है, तो बीस तारीख के बाद ही आपका रिजल्ट आएगा। ये बीएड वाला और बीटीसी वाला मामला कुछ ना कुछ जब तक सॉल्व नहीं होगा तब तक रिजल्ट आने की उम्मीद नहीं है, क्योंकि अगर बीएड बीएड शामिल होता है नहीं होता है, ये सारी चीज़ें सुप्रीम कोर्ट के द्वारा निर्धारित होगी, तो उसके बाद ही आपका रिजल्ट आएगा। तो आपका जो रिजल्ट है वो बीस तारीख के बाद ही आएगा, अभी आपका रिजल्ट आने की यहाँ पर कोई भी उम्मीद नहीं है। तो इंतजार करिए इक्कीस, बाईस, तेईस, चालीस तारीख तक, चौबीस तारीख तक आपका रिजल्ट जरूर से जरूर आ जाएगा। अभी जो पीजीटी में हैं, टीजीटी के बंदे हैं, जितने भी लोग सफल हुए हैं, जितने भी भाई बहन हैं सफल हुए हैं, उनको शुभकामनाएं दीजिए, क्योंकि उन, उनका जो एक सपना है बहुत दिनों का, उनके माता पिता का सपना है, उनका सपना है, इतने दिनों से तैयारी कर रहे थे, वो सपना पूरा हो गया, सरकारी नौकरी लग गई। तो सभी लोगों को शुभकामनाएं जो पीजीटी और टीजीटी में सफल हुए हैं। बाकी पीआरटी के लिए आप सभी लोगों को थोड़ा सा इंतजार करना होगा।